Jammu Kashmir national panthers party की तरफ से honourable supreme court of India में एक पिटीशन फाइल की गई है, जिसमें honourable supreme court of India से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब यह डायरेक्शंस मांगी गई है कि वे Jammu Kashmir में assembly elections को जल्द से जल्द पूरा करें। इस पिटीशन को Jammu Kashmir national panthers party के प्रेसिडेंट हर्षदेव सिंह और पार्टी लीडर मंजू सिंह की तरफ से फाइल किया गया है। इस पिटीशन में honourable supreme court of India से न सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब ये डायरेक्शंस मांगी हैं, बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पे ये आरोप भी लगाया गया है कि वे जानबूझकर Jammu Kashmir में assembly elections को नहीं करवा रहे हैं, ताकि रूलिंग पार्टी सेंटर में इन इलेक्शंस को कंटेस्ट करने के लिए पूरी तरह से तैयार हो। मैं आपको बता दूं कि Jammu Kashmir में प्रीवियस assembly election साल 2014 में हुए थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने गठबंधन करके Jammu Kashmir में एक सरकार बनाई थी, जिसमें पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से लेट मुफ्ती मोहम्मद सईद Jammu Kashmir के चीफ मिनिस्टर बने थे। उनके बाद साल 2016 में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर महबूबा मुफ्ती Jammu Kashmir की फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर बनी और साल 2018 में उन्होंने अपनी पोस्ट से रेजिग्नेशन दिया। इसके बाद साल 2019 में आर्टिकल 370 को एब्रोगेट कर दिया गया। पार्लियामेंट के लोकसभा और राज्यसभा में with full majority bills pass हुए और आर्टिकल 370 को एब्रोगेट कर दिया गया। एब्रोगेशन के फौरी बाद Jammu Kashmir की स्टेट लेजिस्लेटिव assembly को भी डिसॉल्व कर दिया गया। पिटीशन में यह बताया गया है कि साल 2019 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से एक कंप्लीट डेलीगेशन Jammu Kashmir में आया। वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव से मिले और सभी से इलेक्शन के प्रति सुझाव लिया। इन तमाम मीटिंग्स में बीजेपी के अलावा तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की रिप्रेजेंटेटिव्स की तरफ से यह सुझाव रखा गया था कि Jammu Kashmir में assembly elections जल्द से जल्द होने चाहिए, लेकिन सभी पॉलिटिकल पार्टीज का सुझाव लेने के बाद भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से assembly elections को नहीं करवाया गया। पिटीशन में यह भी बताया गया है कि Jammu Kashmir में पार्लियामेंट्री इलेक्शंस भी किए गए, म्युनिसिपल बॉडीज के इलेक्शंस भी किए गए और पंचायती इलेक्शंस भी करवाए गए, लेकिन assembly elections को डिफर किया गया, मात्र इस कारण से कि रूलिंग पार्टी सेंटर में इनको इलेक्शंस को कॉन्टेस्ट करने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं थी। इस पिटीशन में honourable supreme court of India की बहुत सी साइटेशंस का हवाला देते हुए यह कहा गया है कि Jammu Kashmir में assembly elections को डिफर करके लोगों के फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर दिया गया है, वो राइट्स जिनको प्रोटेक्ट करने की सरकार की प्राइम ड्यूटी होती है। इसलिए इस पिटीशन में honourable supreme court of India से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के प्रति ये डायरेक्शंस मांगी हैं कि वे Jammu Kashmir में assembly elections को जल्द से जल्द करवाएं।